नमस्ते साथियों, एक और अर्धवार्षिक परीक्षा सत्र 2021-22 का Half yearly का paper आपके सामने क्लास 12th रसायन विज्ञान। यह पेपर pali डिस्ट्रिक्ट का है। तो स्टार्ट करते हैं। पेपर काफ़ी बड़ा है तो थोड़ी स्पीड रखनी पड़ेगी इसको कंप्लीट करने के लिए। क्वेश्चन नंबर एक आपकी स्क्रीन के सामने है। निम्न में से आयनिक ठोस का उदाहरण है। आयनिक ठोस का मतलब जिसको जल में विलय करने पर आयनों में टूटेंगे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका NaCl, क्योंकि आयनिक का मतलब हो गया Na plus Cl minus. पहला क्वेश्चन काफी इजी है। क्वेश्चन नंबर दो, एक यौगिक X व Y से मिलकर बना है, कंपाउंड बना X और Y से। Y परमाणु है वो CCP संरचना बनाता है और X अष्टफल की रिक्ति के एक बटा तीन भाग को ढकता है, तो ठोस यौगिक का सूत्र होगा। तो जो जितने परमाणु होते हैं उतनी ही अष्टफल की रिक्तिका होती है, तो Y एक होगा तो अष्टफल की रिक्तिका भी एक होगी, और उसमें अष्टफल की रिक्तिका कितने भाग पर X होगा, एक बट्टे तीन भाग पे, तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा एक्स वाई थ्री। फॉर्मूला क्या हो जाएगा इसका, एक्स वाई थ्री। ऑप्शन में इसका राइट आंसर हो जाएगा बाय एक्स वाई थ्री। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तीन, किसका परासरण दाब, किसका परासरण दाब अधिक होगा? 0.1 एम NaCl का, 0.1 एम NaCl2, 0.1 M AlCl3, 0.1 M urea. तो सीधी सी बात है कि जो परासरण दाब है वो एक कैसा गुण है, अणु संख्य गुण है, और अणुसंख्य गुण अणुओं की संख्या पे निर्भर करता है। किस पे? अणुओं की संख्या पे निर्भर करता है। अब देखो यहाँ पे सीधी सी बात है कि आपको एक बात याद समझना है कि AlCl3 को अगर आप जब विलय करोगे तो ये Al3 plus और थ्री सी एल माइनस आयन बनाएगा, तो सबसे ज्यादा आयनों की संख्या इसी की बनेगी, तो किसका परासरण दाब अधिक होगा, 0.1 एम AlCl3 का। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो के लिंक को अपने सभी साथियों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। क्वेश्चन नंबर चार, निम्न में से कौन सी इकाई, निम्न में से कौन सी इकाई ताप से प्रभावित होती है? तो आप सभी जानते हो इसका राइट आंसर हो जाएगा मोलरता।
आंसर क्या होगा इसका? मोलरता, क्योंकि इसमें आयतन आता है, बाकी मोलता भार प्रतिशत और मोल अंश है। देखना, मोललता, भार अंश और मोल अंश तीनों की तीनों ताप से क्या होती है? अप्रभावित। क्वेश्चन उल्टा भी घुमा के आपसे पूछा जा सकता। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पांच, अभिक्रिया निम्न वेग के लिए अभिक्रिया की कुल कोटि होगी। तो वेग बराबर के एक की पावर तीन बटे दो, बी की पावर एक बटा दो, इनको जोड़ लो तो तीन बटे दो प्लस एक बटा दो को जोड़ोगे तो चार बटे दो हो जाएगा, इसका मतलब आंसर दो। तो अभिक्रिया की कोटि कितनी आएगी? दो। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ब। इसके बाद क्वेश्चन नंबर छः, ये क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है, कुछ एग्जामों, कुछ Half yearly exam में क्वेश्चन काफी बार रिपीट भी हुआ है। प्रथम कोटि अभिक्रिया का अर्ध आयुकाल प्रारंभिक सांद्रता के उत्तर, दो चीजें मैं शून्य कोटि भी बता रहा हूँ। जो शून्य कोटि के लिए तो आप लिखते हो अर्ध आयुकाल बराबर क्या होता है? Are note बराबर टू के, टू के। ये रहा शून्य कोटि के लिए, किसके लिए? शून्य कोटि के लिए। प्रथम कोटि के लिए अर्ध आयुकाल क्या होता है? टी हाफ बराबर जीरो पॉइंट छः नौ तीन बट्टा के। तो प्रथम कोटि अभिक्रिया का अर्ध आयुकाल प्रारंभिक सांद्रता के लिए पूछा है, तो इस फॉर्मूले में कहीं पर भी प्रारंभिक सांद्रता का उल्लेख है क्या? नहीं है। अर्थात प्रथम कोटि अभिक्रिया का अर्ध आयुकाल प्रारंभिक सांद्रता अर्थात are note पे निर्भर नहीं करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सही। अगर शून्य कोटि के लिए पहुंचता, इसके लिए शून्य कोटि के लिए पहुंचता तो वो समानुपाती होता। तो ये विशेष ध्यान रखना, अच्छे क्वेश्चन बनते हैं इस प्रकार के, हमें ये अच्छे से इनको याद भी करने। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सात की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। काफी इजी क्वेश्चन, निकल धातु के शुद्धिकरण के लिए प्रयुक्त विधि है, आप सभी जानते हो मांड प्रकलम। एक ये जरूर आपको याद करनी है, वॉन अर्कल विधि। वॉन अर्कल विधि किसके लिए हम काम में लेते हैं? जर्कोनियम या टाइटेनियम, इनके शुद्धिकरण के लिए हम वॉन अर्कल विधि काम में लेते हैं। और मंडल परिष्करण विधि है वो अर्धचालक होते हैं, उनके लिए विशेषकर प्रयुक्त की जाती है। तो यह रखना, निकल धातु का शुद्धिकरण के लिए प्रयुक्त विधि कौन सी है? मांड विधि है। इसके बाद झाग पलन विधि काम में आती है सल्फाइड एक्स के लिए। तो आप अपने क्वेश्चनों का मिलान करते रहो, जिन क्वेश्चनों को आपको आंसर आता है आप कमेंट्स में भी बता सकते हो। झाग पलन विधि काम में आती है किसके लिए आती है? सल्फाइड अयस्क के लिए।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर नौ, पेपर काफ़ी बड़ा, थोड़ी स्पीड रखनी पड़ेगी नहीं तो कंप्लीट नहीं होगा। निम्न में से प्रतिचुंबकीय, प्रतिचुंबकीय बेटा वो होंगे जिनके पास एक भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं होता है, तो जेड एन टू प्लस, इसका राइट आंसर हो जाएगा जेड एन टू प्लस, क्योंकि जो जेड एन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है, three D ten four S two होता है। प्लस टू का मतलब जेड एन टू प्लस का, जेड एन टू प्लस का मतलब दो इलेक्ट्रॉन त्याग हो गया, तो इसका डी कक्ष पूर्ण भरा है, तो इसके पास एक भी युग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दस, क्लोरोफिल में धातु परमाणु है, आप सभी जानते होंगे क्लोरोफिल में कौन सी होती है, मैग्नीशियम होता है। तो यहाँ आपको कुछ महत्वपूर्ण बातें बता रहा हूँ, वो अपने माइंड में फिक्स कर लेना कि क्लोरोफिल में कौन सी धातु होती है, मैग्नीशियम। एफ ई टू प्लस किस में होता है आपका, हीमोग्लोबिन एच बी में। ये कोबाल्ट है, सी बड़ा और ओ छोटा है, ये पाया जाता है आपका विटामिन बी बारह में। और जिंक होता है वो आपके इंसुलिन हार्मोन, नाम सुना होगा आपने, इसकी कमी से डायबिटीज हो गई तो इनके अंदर पाया जाता है। तो ये सब मैंने बताया कि मैग्नीशियम क्लोरोफिल में, एफ टू प्लस हीमोग्लोबिन में, कोबाल्ट या C O three plus vitamin B बारह में और जेडन इंसुलिन हार्मोन में होता है। तो जरूरी क्वेश्चन क्लोरोफिल के लिए पूछे, किसी के लिए भी पूछे तो आपको याद हो जाएगा। तो पेपर का हल करना या पेपर का पोस्टमार्टम करने का मतलब यही होता है कि उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है वो सब अपने को याद हो जाए। इसके क्वेश्चन नंबर ग्यारह, परिवर्तनशील संयोजकता प्रदर्शित करता है, तो हमें पता है कि संक्रमण तत्व, किसकी बात करते हैं, संक्रमण तत्व होते हैं वो परिवर्तनशील ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करते हैं। तो इन तीनों में संक्रमण तत्व कौन सा है, कॉपर, तो राइट आंसर हो जाएगा। और आपको बता दूं कि कॉपर दो ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करता है, एक तो सी यू प्लस वन और एक C U two plus. Question number, तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर क्या हो जाएगा, कॉपर। क्वेश्चन नंबर बारह, एक कंपाउंड आपके सामने दिया गया है और उसमें ये पूछा गया है कि इसमें कौन सी समायोजकता पाई जाती है। देखो इसको गौर से यहां से देखो, B R S O four, S O four B R, तो जब इसको जल में घोलोगे तो ये अलग आयन देगा, यहां से ये अलग आयन बनेगा, ये अलग कंपाउंड बना, बनेगा और ये अलग। तो साफ साफ पता है कि इस कंपाउंड को जल में घोलने पर आपके भिन्न भिन्न आयन बनेंगे, अर्थात ये कौन सी समायोजकता होगी, आयनन समायोजकता। तो क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर हो जाएगा सह आयनन समायोजकता। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तेरह, एस एन वन अभिक्रिया शीघ्रता से देगा। तो सीधी बात है कि थ्री डिग्री होता है वो सबसे तीव्र गति से क्रिया करेगा, टू डिग्री उससे कम, वन डिग्री उससे कम। तो देख लो इसमें थ्री डिग्री कंपाउंड कौन सा है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, A, C S three होल्ट्रा S three C C L. तो इस सी से तीन सी एस थ्री जुड़े, अर्थात ये कौन सा डिग्री हो गया, थ्री डिग्री, ये टू डिग्री, ये वन डिग्री। तो इस क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर क्या हो गया, ए।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर चौदह, आर एफ की ए जी एफ से अभिक्रिया कहलाती है। तो ये थोड़ा क्वेश्चन आपके लिए नया दिया है। तो देखो सीधी बात है कि ए जी एफ आ गया, तो यहाँ से हम समझ सकते हैं कि ये स्वार्ट्स अभिक्रिया हो गई। कौन सी है? स्वार्ट्स अभिक्रिया। आर एक्स की ये होता है R X plus A G F, तो यहाँ से आपका ए जी एक्स अलग हो जाएगा और आर एफ बन गया। तो इसमें हेलोजन विनिमय की दो अभिक्रिया थी, एक तो फिंकलस्टाइन अभिक्रिया और दूसरी स्वार्ट्स अभिक्रिया। तो ये कौन सी अभिक्रिया होगी आपकी? स्वार्ट्स अभिक्रिया। तो क्वेश्चन नंबर एक से लेकर क्वेश्चन नंबर चौदह तक जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन था वो मैंने हल करवा दिए। पेपर काफी अच्छा है प्रैक्टिस के लिए आपके लिए। अब क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ हम बात करें कि शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए शून्य और प्रथम कोटि अभिक्रिया के वेग स्थिरांक की इकाई आपसे पूछी है। तो शून्य कोटि के का तो क्या होता है आप सभी जानते हैं, mole litre inverse second inverse. और प्रथम कोटि की बात करें तो केवल क्या होता है, सेकंड इनवर्स। ये तो बेटा आप रट लेना, शून्य कोटि और प्रथम कोटि के वेग स्थिरांक की इकाई बोर्ड एग्जाम में आपको क्वेश्चन इस प्रकार का जरूर मिल जाएगा। तो शून्य कोटि अभिक्रिया की, शून्य कोटि अभिक्रिया की मोल वेग स्थिरांक की इकाई mole litre inverse second inverse और प्रथम कोटि के लिए सेकंड इनवर्स। नंबर सोलह कि जिंक, कैडमियम और मरकरी को संक्रमण तत्व नहीं मानते। ऐसे क्वेश्चन काफी बार आया। सीधा से एक रीजन है, क्योंकि इनका डी कक्षक पूर्ण भरा होता है। इनका डी कक्षक क्या होता है, पूर्ण भरा होता है, इस कारण से इन तीनों को संक्रमण तत्व नहीं मानते हैं। क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, निम्न में से कौन सा संक्रमण तत्व नहीं है, तो बिल्कुल याद होना चाहिए जिंक, कैडमियम और मरकरी। केवल उन्हीं को संक्रमण तत्व मानते हैं जिनका डी कक्षक अपूर्ण भरा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन सत्रह, संकुल यौगिक K three A L C two O four whole thrice में केंद्रीय धातु का ऑक्सीकरण संख्या व उपसहसंयोजक संख्या। तो यहाँ पर एल्यूमिनियम का जो ऑक्सीकरण अंक होगा वो प्लस तीन आएगा, ऑक्सीकरण संख्या या ऑक्सीकरण अंक कितना गया प्लस तीन। अब पूछा उपसहसंयोजन संख्या, तो सी टू ओ फोर कितने है थ्री, और ये कैसा लिगेंड है द्विधंतुक लिगेंड, तो कुल कितने हो गए छह, तो इसकी समन्वय संख्या कितनी हो जाएगी छह। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा कि इसका जो केंद्रीय धातु उसका ऑक्सीकरण अंक प्लस तीन और समन्वय संख्या छह। क्वेश्चन नंबर सत्रह के बाद अठारह, निस्तापन व वर्जन में क्या अंतर, उदाहरण से समझाइए। कि देखो बार बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है Half yearly exam में कि निस्तापन होता है वो वायु की अनुपस्थिति में होता है, नहीं का मतलब नहीं, तो वायु की अनुपस्थिति में होता है। भर्जन वायु के आधिक्य में होता है। भर्जन क्या होता है? वायु के आधिक्य में होता है। सबसे विशेष बात, भर्जन की क्रिया मुख्यतः कौन से एक्स के लिए काम में ली जाती है? सल्फाइड एक्स के लिए। तो झाग प्लवन विधि भी सल्फाइड एक्स के लिए होगी, और ये भी याद करना है सल्फाइड अयस्कों का भर्जन किया जाता है। और निस्तापन की बात करें तो आपका कार्बोनेट एक्स या जल योजित, जल योजित जो ऑक्साइड है उनके लिए आपका निस्तापन क्रिया का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद निम्न रासायनिक अभिक्रिया को पूर्ण करें तो C H three C H two C L, सीधी सी बात है यहाँ से के अलग हो जाएगा और यहाँ से सी एल, तो C H three C H two C N. कुछ अभिक्रियाओं में यहाँ एच जी था तो वहां आइसोसाइनाइड बनता, पोटेशियम साइनाइड लिए तो आपको साइनाइड बनेगा, तो कंपाउंड क्या हो गया C H three C H two C N ethyl cyanide. अब देखो C H three C H double bond C H two की प्लस एच बी आर, तो एच बी आर और वो भी पेरोक्साइड के साथ तो अभिक्रिया एंटी मार्कोनिकॉफ के नियम से, तो ये एच टू यहाँ जुड़ जाएगा और बी आर इससे जुड़ेगा, तो आपका कंपाउंड है वो क्या बन जाएगा C H three C H two C H two B R. तो ये हो गया आपके क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 20, लेंथेनाइड संकुचन किसे कहते हैं? तो एक सिंपल सी डेफिनेशन होती है कि लेंथेनम से ल्यूटेशियम तक जाने, जाने, लेंथेनम से ल्यूटेशियम से तक जाने, लेंथेनम से ल्यूटेशियम तक जाने पर इनके परमाणु आकार में नियमित कमी आती है, इसे लेंथेनाइड संकुचन कहते हैं। इसके बाद फिटिक अभिक्रिया के रासायनिक समीकरण दें। तो आप सभी स्टूडेंटों को बताना चाहूंगा कि चैप्टर नंबर 10, चैप्टर नंबर 11, चैप्टर नंबर 12, चैप्टर नंबर 13, इन चारों चैप्टर में काफी नेम रिएक्शन है और ये जितनी भी नेम रिएक्शन है मैंने इन सब का अलग से वीडियो बनाया है और एक एक नेम रिएक्शन को मैंने अलग से समझाया है, तो वहाँ आप इजीली इसको याद कर सकते हो। तो ये फिटिक अभिक्रिया का जो वीडियो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहां से आप इसको इजीली देख के याद कर लेना।
अगला, शॉर्ट की व फ्रेंकल दोष में अंतर लिखे। देखो बेटा सीधी बात है, जो फ्रेंकल दोष उन यौगिकों में पाया जाता है जिसमें धनायन का आकार तो होता है छोटा और ऋण आयन का आकार होता है बड़ा। जो शॉर्ट की दोष है दोनों बराबर होते हैं, इसमें धनायन और ऋणायन का आकार बड़ा होता है। अब ये विशेष बात, फ्रेंकल दोष के अंदर जो क्रिस्टल होता है उसके घनत्व में परिवर्तन नहीं होता है, जबकि शॉर्ट की दोष के घनत्व में कमी आ जाती है। इसके बाद क्वेश्चन तेईस, अनादर्श विलयन के दो उदाहरण बेटा किसी भी दो ऐसे कंपाउंड को मिला दो जो बिल्कुल सेम ना हो। जैसे आपने यहाँ लिख दिया जल प्लस एथेनॉल, ठीक है, या आपने ऐसे लिख दिया बेंजीन प्लस एथिल क्लोराइड, बिल्कुल सेम से कंपाउंड हो वो तो बना लेंगे आदर्श विलयन, वो बिल्कुल अलग हो तो वो अनादर्श विलयन। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चौबीस, हेनरी का नियम क्या है, इसके अनुप्रयोग लिखें तो थोड़ा लिखने में टाइम लगेगा। तो इस हेनरी का नियम क्या है उसका आंसर आपकी स्क्रीन के सामने आ चुका है, आप वहां से देख सकते हो। बेटा इस पेपर के जो सभी क्वेश्चन है वो मेरी मैराथन क्लासेज और मेरी ऑनलाइन क्लास के माध्यम से ईजिली आप पढ़ाई में और ईजिली वहां से आप पढ़ के इनको अच्छे तरीके से समझ भी सकते हो। अब बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर पच्चीस। तो क्वेश्चन नंबर पच्चीस, प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए सिद्ध करो। तो बड़े ये प्रथम कोटि अभिक्रिया का समाकलित वेग समीकरण है। तो इस समाकलित वेग समीकरण को सीधी बात है कि आपको प्रथम कोटि अभिक्रिया का समाकलित प्रथम कोटि अभिक्रिया को आपको प्रथम कोटि अभिक्रिया का आपको समाकलित वेग समीकरण व्युत्पन्न करना पड़ेगा। तो शून्य कोटि सीधी सी बात है, या तो प्रथम कोटि या शून्य कोटि, इनमें से एक आपके बोर्ड एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। तो उनका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप इनको डिटेल से देख सकते हो। इसके बाद क्वेश्चन नंबर छब्बीस, तो बेटा बहुत से स्टूडेंट को मैंने बार बार कहा था कि ये कंपाउंड लगभग अपने हाफ ईयरली डिस्ट्रिक्ट के अंदर पूछा गया है, लगभग जगह जहां एग्जाम हुई है इसकी ज्यामिति और चुंबकीय गुणों की व्याख्या के लिए पूछा गया है। तो सीधी बात है चार है, तो चार का मतलब ये तो चतुष्फलकीय या वर्ग समतलीय, लेकिन प्रबल लिगेंड है तो इसकी ज्यामिति हो जाएगी वर्ग समतलीय, और वर्ग समतलीय का मतलब सीधी सी बात है संकरण होगा डी एस पी टू, और प्रबल लिगेंड होने से एन एच थ्री कैसा लिगेंड है, प्रबल लिगेंड होने से इसमें एक भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं होता, अतः इसकी प्रकृति प्रति चुंबकीय। तो आपके ये जो छब्बीसवीं का ये, तो इस क्वेश्चन की बात कर ले हम।
या इन दोनों की बात कर ले कि इनके लिए कंप्लीटली जो आपको आंसर है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हो। और एक सीधी सी बात है, इस क्वेश्चन में तो सीधी बात आप यहाँ से ये समझ सकते हो कि T I S two six three plus titanium के पास एक क्या होता है, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होता है। कितना? एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होता है, जिसके कारण ये रंगीन दिखाई देता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, एस एन वन व एस एन टू अभिक्रिया की क्रिया विधि समझाइए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बोर्ड एग्जाम के हिसाब से, और इसका वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक में डाल दिया, वहां से समझ लेना। रेसमिकरण को समझाइए कि बेटा वहां जहां S N one, S N one plus S N two अभिक्रिया साथ में होती है, तो आपने सभी ने पढ़ा होगा कि रेसन एस एन वन अभिक्रिया में जो और एस एन टू अभिक्रिया में उत्पाद एक दूसरे के विपरीत बनते हैं, उन दोनों का मिश्रण आपके क्या कहलाता है, रेसमीकरण। अर्थात जब किसी अभिक्रिया में आधे यौगिक प्रकाश के तल को दाईं ओर घुमाने वाले और आधे यौगिक प्रकाश के तल को बाईं ओर घुमाने वाले मिले तो उस मिश्रण को बोलते हैं रेसमिक मिश्रण। इसके बाद हैलो एरिन आसानी से नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया नहीं देता, क्योंकि हैलो एरिन में क्या होता है कि बेंजीन वलय के ऊपर हेलोजन जुड़ा होता है और जिसमें आंशिक द्विबंध का गुण आ जाता है। किसका? आंशिक द्विबंध का गुण आ जाता है, जिससे ये बंध आसानी से नहीं टूटता है। इस कारण से ये नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया के प्रति कम क्रियाशील होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट नियम की बात करें, अणुसंख्य गुणधर्म किसे कहते हैं? अणुसंख्य गुणधर्म किसे कहते हैं? तो विलयन के ऐसे गुण जो किस पे निर्भर करे, अणुओं की संख्या पे निर्भर करते हैं, उन्हें अणुसंख्य गुणधर्म कहते हैं। इसके बाद राउल्ट के नियम को समझाइए, तो इसका स्क्रीनशॉट आपकी स्क्रीन के सामने आ चुका है, वहां से आप इसको नोट कर सकते हो। एक विशेष आनुषंगिक गुणधर्म होते हैं वो चार प्रकार के होते हैं, चारों नाम आपको याद होने चाहिए। नंबर एक, वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन, दूसरा क्वथनांक उन्नयन, तीसरा हिमांक अवनमन और चौथा परासरण दाब। इसके बाद स्थिर क्वांथी मिश्रण किसे कहते हैं कि आपने क्या किया, एक मिश्रण लिया फिर एक दूसरा मिश्रण लिया, दोनों मिश्रण को आपने मिला दिया। जब दोनों मिश्रण का जो क्वथनांक है वो एक ताप पर उबले तो उसके लिए हम बोलते हैं स्थिर क्वांथी मिश्रण। इसका भी स्क्रीनशॉट है, मैंने स्क्रीन पे लगा दिया, वहां से आप नोट कर सकते हो। तो इस प्रकार से आपके ये पाली डिस्ट्रिक्ट का जो पेपर था Half yearly का मैंने कंप्लीट करवा दिया। आप में से जो स्टूडेंट सोजत से हो वो जरूर कमेंट्स करें, क्योंकि सोजत मेहंदी के लिए फेमस है और काफ़ी टाइम में भी सोजत में रहा था, इसलिए सोजत से काफ़ी लगाव है। तो जो स्टूडेंट सोजत से हो, वैसे सोजत नहीं बोलते हम, क्या बोलते हैं, होजत बोलते हैं। तो जो स्टूडेंट यहाँ से हो वो कमेंट्स में ज़रूर करें। इसी के साथ आपकी क्लास समाप्त होती है।